नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे DElEd exam 2024 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 15 जनवरी 2024 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. PNP latest update को हम इस वीडियो में देखेंगे और बात करेंगे जो अभी हमारा एग्जाम कंप्लीट हुआ है उसका रिजल्ट कब तक आएगा। जी हाँ, उम्मीद करते हैं आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा, ठीक है। लेकिन कुछ और बड़ी खबर हम आपके सामने रखें। देखिए, एक अपडेट हमने आपके सामने दिया था कि 10 लाख से भी ज्यादा होगी बहाली। तो काफी बच्चों के मन में अब इसको लेकर सवाल उठे कि सर ये वैकेंसी कब तक आ सकती है, क्या हमको भी इसमें मौका मिलेगा। देखिए दोस्तों, बिहार में एक बात क्लियर हो गई है, जो नेक्स्ट पीआरटी का पेपर होगा, जो नेक्स्ट वैकेंसी होगी वो अगस्त में उसका एग्जाम हो सकता है, अगस्त के आसपास जाएगा, ठीक है। तो मतलब अभी आपके पास पर्याप्त समय है। देखिए किन बच्चों को मौका मिल सकता है, स्पेशली 2021 बैच के छात्रों को भैया मौका मिल जाएगा। अब आप लोग जो पेपर देने वाले होंगे अभी 21 जनवरी को CTET का, ठीक है, बहुत ही बेहतर तरीके से दीजिएगा, कोई भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए इस पेपर में, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर आप लोगों के लिए होगा। देखिए, गांधी मैदान में सीएम ने बांटे अध्यापकों को नियुक्ति पत्र, 5 लाख और लोगों को मिलेंगे रोजगार, ठीक है। नियोजित को बनाएंगे सरकारी शिक्षक, ऐसा नीतीश जी कह रहे हैं। देखते हैं इस खबर को। राज्यकर्मी बनने पर नियोजित शिक्षकों को मिलेगी न्यू पेंशन। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, राज्यकर्मी का जैसे ही दर्जा मिलेगा। और आपको बता दें, जो बिहार में वैकेंसी आई थी टीचर की, उनको डायरेक्ट ही राज्यकर्मी का दर्जा दिया भी जा रहा है। मोबाइल बिल में 20% तक की बढ़ोतरी के आसार हैं। ये दोस्त एक और बड़ी खबर, और आप चौंक सकते हैं, मोबाइल उपभोक्ताओं के बिल में इजाफा हो सकता है, इस साल होने जा रहे हैं आम चुनाव के बाद। भारतीय दूरसंचार सेवा प्रदाता, ठीक है, कंपनियां मोबाइल दरों में 20% तक की बढ़ोतरी कर सकती हैं। टेलीकॉम कंपनी प्रीपेड और पोस्टपेड दोनों तरह के प्लान में वृद्धि करने की तैयारी में। तो दोस्त एक बात समझ लीजिएगा कि भैया जैसे चुनाव खत्म होगा उसके बाद आप तैयार रहिए। 5G सुविधा के लिए ज्यादा आपको चुकाने भी पड़ सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। 4G 5G में थोड़ा पैसों का डिफरेंस देखने को मिलेगा। 70 दिनों में 2 लाख से ज्यादा नौकरी देना देश भर के लिए नजीर, ऐसा राजद जी कह रहे हैं। जी हाँ दोस्त, ये बहुत बड़ी बात है। देखिए अगर हम बात करें टीचर भर्ती को लेकर, तो देखिए और जगह क्या हो रहा है। देखिए दोस्त, यूपी टेट के लिए क्या नोटिफिकेशन आएगा। देखिए यूपी में यूपी टेट का पेपर क्यों नहीं हो पा रहा है, उसको भी जरा समझ लीजिए आप लोग। उसका एक रीजन ये है ना, यूपी टेट का पेपर ना हो पाने का, कि दोस्त जो हमारा शिक्षा सेवा चयन आयोग बन रहा है अभी वो कंप्लीट नहीं हुआ है। जैसे ही दोस्त ये कंप्लीट होगा उसके बाद आप एक बड़ी वैकेंसी देख सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए थोड़ा सा हमें इंतजार करना पड़ेगा। बाकी जो भी अपडेट्स आएंगे अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। उसके बाद देखिए दोस्त, एक और खबर हम आपके सामने रखें। एक वैकेंसी का नाम आपने सुना होगा, आई थी जूनियर शिक्षक भर्ती यूपी में, जो कि देख सकते हैं एग्जाम 2021। अभी तक दोस्तों ये वैकेंसी भी कंप्लीट नहीं हुई, ठीक है, मतलब बच्चों को नियुक्ति पत्र नहीं मिल पाया है। तो समझिए दोस्तों कि यहाँ पर कितना ज़्यादा लेट लतीफ़ी हो रहा है और बिहार में बच्चे क्यों खुश हो रहे हैं कि भैया ताबड़तोड़ पेपर हो रहा है, ताबड़तोड़ रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। और अभी आप लोग को पता है कि अभी आपने DElEd का एग्जाम दिया है, ठीक है। जितना तेज दोस्तों वहां पर वो नौकरी नियुक्ति पत्र बांट दे रहे हैं ना, उतना तेज तो यहाँ DElEd का रिजल्ट नहीं आ पाएगा। ये बात आप लोग बहुत ही बेहतर तरीके से समझ रहे होंगे कि भैया रिजल्ट आने में लेट लतीफ़ी होनी तय है, ठीक है। जो भी होगा वो हम बताते रहेंगे आपको, ऐसा कुछ नहीं है। तो 15 जनवरी CTET का ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है, देखते हैं। और देखिए फिलहाल अभी जो CTET की तरफ से हमें न्यूज मिली है वहां पर आप सिर्फ अभी अपना view centre city for CTET जनवरी 2024 आप ये देख सकते हैं सेंटर सिटी क्या है, ठीक है ना। अगर आपकी इमेज में कोई दिक्कत है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो तैयार रहिए दोस्तों, बाकी जो भी अपडेट आती है वैकेंसी को लेकर हर एक अपडेट हर एक खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। सोशल मीडिया की जो भी अफवाहें उससे भी आपको बच के रहना है, सावधान रहना है। उत्तर प्रदेश टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट देख सकते हैं, यूपी टेट का ऑफिशियल वेबसाइट है। जल्दी दोस्त यहाँ पर आपको बड़ी खबर देखने को मिलेगी। और देखिए btc से रिलेटेड वेबसाइट पर आप देख सकते हैं। फिलहाल अभी आप लोग का दोस्त तो देखिए कुछ नई खबर नहीं आई है। अभी आपके जो सबमिट प्रैक्टिकल नंबर है ना, उसका लिंक जल्द ही यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है कि आप लोग का जो भी प्रैक्टिकल का नंबर होगा वो अपलोड आप कर पाएंगे, ठीक है। तो हर एक खबर पर, हर एक जानकारी पर आप लोग भी नज़र बनाए रखिए। और सोशल मीडिया के दोस्त जो भी अफवाहें हैं उससे भी आपको बच के रहना है, क्योंकि सोशल मीडिया पर तरह तरह की अफवाहें चलती हैं जिससे आप लोग परेशान होते हैं, कंफ्यूजन में जाते हैं कि अब क्या होगा कैसे होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों एक अच्छी खबर थी कि राज्यकर्मी बनने पर नियोजित शिक्षकों को मिलेगी न्यू पेंशन, ठीक है। देखिए एक और बात जरा देखिए पहले इस खबर को। राजद के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी और प्रदेश प्रधान महासचिव रणविजय साहू की उपस्थिति में राजद के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने रविवार को राजद कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि राज्य की महागठबंधन सरकार ने 70 दिनों के अंदर एक विभाग में 2,17,000 नौकरी देकर पूरे देश में एक नजीर प्रस्तुत कर दी है, ठीक है। सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करने वाली भाजपा को उन्होंने आईना दिखाते हुए पूछा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार 10 वर्षों से सत्ता में है, उसने अभी तक कितने लोगों को नौकरियां दी हैं। देखिए दोस्तों, आप लोग जो बच्चे DElEd कर रहे हैं सभी बच्चों को सिर्फ एक ही चीज से मतलब है कि भैया पीआरटी विभाग में प्राथमिक शिक्षक भर्ती में कोई वैकेंसी आए, ठीक है ना। अगर प्राइमरी लेवल पर कोई वैकेंसी नहीं आती तो आपका नुकसान होगा। फेल छात्रों के लिए दोस्तों जो भी खबर आएगी उस खबर को भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। देखिए होता है क्या है ना, फेल छात्र ज्यादा परेशान होते हैं, ठीक है। फेल छात्र इसलिए परेशान होते हैं कि अभी आपको पता है प्रत्यावेदन वाला मामला फंसा है, अभी तक उन बच्चों को मौका नहीं मिला। इसीलिए दोस्तों अगर आप लोग DElEd कर रहे हैं ना, तो DElEd में सबसे ज़्यादा दिक्कत आपको तब होती है जब आपकी DElEd में बैक लग जाती है या आप फेल हो जाते हैं। क्योंकि दोस्तों जो फेल पेपर या बैक पेपर होता है वो कम से कम आपको एक साल तक का समय लग जाता है। इसीलिए कोई भी बच्चा DElEd करता है तो भैया वो सब कुछ चाहता है, लेकिन ये नहीं चाहता कि वो फेल हो जाए। ठीक है, अगर आप फ़र्स्ट सेमेस्टर में बैक लग गए कोई बात नहीं है, पेपर देते हुए निकाल लेंगे। सेकेंड में कोई दिक्कत नहीं, थर्ड और फोर्थ में दिक्कत आती है। तो इसीलिए अगर कोई बच्चा DElEd कर रहा है तो इसको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि थर्ड या फ़ोर्थ सेमेस्टर में गलती से भी आप फेल ना हो। फर्स्ट सेकंड तक फेल होंगे चलेगा, लेकिन थर्ड फोर्थ में फेल होने का मतलब अगर कोई वैकेंसी आती है तो आप उधर से भी एक साल पीछे हो जाते हैं। ठीक है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रख के DElEd करेंगे, या जो बच्चे 2023 बैच के वो ज़रा ध्यान रखेंगे। ठीक है ना, तो अच्छे से तैयारी करना है, गलती से भी आपकी बैक ना लगने पाए। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आती है परीक्षा DATE SHEET को लेकर कि जो बच्चे बैक पेपर का वेट कर रहे हैं और जो बच्चे प्रत्यावेदन पेपर का वेट कर रहे हैं कि सर सेकेंड सेमेस्टर का प्रत्यावेदन पेपर कब तक होगा, जो कि अभी हो जाना चाहिए था, इसी बीच सबका हो जाता पेपर तो सही रहता और साथ में रिजल्ट भी आ जाता। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, अब आपके सामने भैया पीएनपी से कोई अपडेट ही नहीं आती है। ठीक है, तो आप लोग तैयारी में लगे रहिएगा। जल्दी दोस्तों आपको एक नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी, इसलिए बिल्कुल भी किसी भी स्तर पर आप लोग लापरवाही नहीं करेंगे। अगर नई भर्ती से इस बार आप चूक गए तो अगली वैकेंसी कब आएगी उसका कुछ भी अता पता नहीं रहेगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता रहे हैं, अगर आप लोग इस बार वैकेंसी से चूकेंगे तो नेक्स्ट वैकेंसी का कोई अता पता नहीं है। अच्छे से तैयारी करिए। जैसे दोस्तों कुछ अपडेट्स आती है रिजल्ट को लेकर, वो अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। तो फिलहाल जो आपका रिजल्ट है ये मान के चलिए फरवरी महीने से पहले, नेक्स्ट महीने से पहले नहीं आने वाला है। हाँ, रिजल्ट को लेकर कुछ न्यूज आ सकती है, दलालों से सावधान रहिएगा। कुछ लोग आपसे पैसे मांग सकते हैं कि नंबर बढ़वा देंगे, बाद में नंबर भी नहीं बढ़ता और आपका पैसा भी डूबता है। ठीक है, तो देख लीजिएगा कि आपको क्या करना है। और फिलहाल दोस्तों वैकेंसी देखिए, जो यूपी टेट के लिए आवेदन का प्रोसेस या जो भी है वो फरवरी में ही आएगा और वैकेंसी भी फरवरी के बाद ही देखने को मिलेगी। शिक्षा सेवा चयन आयोग के पहले कुछ भी उम्मीद मत रखिएगा। ठीक है, CTET का पेपर 21 को हो रहा है, टैग वर्ड्स देख लीजिएगा। अगर आप लोग तुक्का मारने वाले छात्र हैं तो तुक्का भी दोस्तों अक्ल से ही मारी जाती है, ऐसे नहीं कि कुछ भी क्वेश्चन में विकल्प ए बी सी डी में कुछ भी आप भर दें। ठीक है ना, चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड।